दोस्तों नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों में। आपसे निवेदन है कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी बटन भी दबा दें। यही पहली बड़ी खबर, Congress पार्टी हो गई मजबूत, पप्पू यादव की पार्टी का Congress पार्टी में हो गया विलय। दरअसल पप्पू यादव ने अपनी पार्टी का Congress में विलय कर दिया है। लोकसभा चुनाव से पहले पूर्व सांसद ने जन अधिकार पार्टी का Congress में विलय करने का फैसला लिया। वो पूर्णिमा सीट से लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे। उनकी पत्नी रंजीत रंजना Congress की राज्यसभा सांसद हैं और उनके बेटे सार्थक भी Congress में शामिल हो गए। सूत्रों के मुताबिक पप्पू यादव को Congress में शामिल कराने के पीछे प्रियंका गांधी ने अहम भूमिका निभाई है। आपको बता दें कि फिलहाल पप्पू यादव ने अपनी पार्टी का Congress पार्टी में विलय कर दिया है। अगली बड़ी खबर, रेलवे एक अप्रैल से करने जा रहा बड़ा बदलाव, बिना टिकट ट्रेन में यात्रा करते पकड़े गए तो ऑनलाइन भर सकते हैं जुर्माना। दरअसल डिजिटल भारत की दिशा में कदम बढ़ाते हुए रेलवे कई नए बदलाव करने जा रहा है। इसी क्रम में एक अप्रैल से रेलवे खाने से लेकर टिकट, जुर्माने और पार्किंग तक सभी जगह ऑनलाइन भुगतान की सुविधा शुरू कर रहा है। खास बात यह है कि ट्रेन में बिना टिकट यात्रा करने वाले यात्रियों से भी रेलवे अब क्यू आर कोड स्कैन करा कर जुर्माना वसूलेगा। और बड़ी खबर, पीएम nerendra modi और निर्मला सीतारमन के खिलाफ चुनाव आयोग पहुंची डी एम के, लगाए गंभीर आरोप। दरअसल तमिलनाडु की सत्तारूढ़ डी एम के ने मांग की है कि निर्वाचन आयोग कोयम्बटूर में पीएम nerendra modi के रोड शो के लिए bjp द्वारा स्कूली बच्चों का इस्तेमाल किए जाने की जांच करे और साथ ही नफरत फैलाने वाला भाषण देने के लिए केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाए। आपको बता दें कि इस बीच कोयम्बटूर के जिलाधिकारी क्रांति कुमार पति ने कहा कि प्रशासन मोदी के रोड शो के दौरान स्कूली बच्चों का इस्तेमाल की घटना की जांच कर रहा है और जांच के निष्कर्षों के आधार पर ही उचित कार्रवाई की जाएगी। अगली बड़ी खबर, Mamta banarji की पार्टी ने कर डाली बड़ी मांग, कहा सुप्रीम कोर्ट की निगरानी में हो लोकसभा के चुनाव। तो अधीर रंजन चौधरी बोले संदेश खाली की जांच होना बेहद जरूरी। दरअसल तृणमूल Congress के नेता डेरेक ओब्रायन ने कहा कि उनकी पार्टी चाहती है कि लोकसभा चुनाव सुप्रीम कोर्ट की निगरानी में हो। डेरेक ओब्रायन ने कहा कि bjp निर्वाचन आयोग जैसी संस्थाओं को नष्ट कर रही है। टी एम सी की इस मांग पर Congress नेता अधीर रंजन चौधरी ने जमकर पलटवार किया। अधीर रंजन चौधरी ने कहा कि इलेक्शन कमीशन संवैधानिक संस्था है, ऐसे में सुप्रीम कोर्ट इस पर कैसे हस्तक्षेप कर सकती है, लेकिन संदेश खाली मुद्दे की जांच सुप्रीम कोर्ट की निगरानी में होनी चाहिए। अगली बड़ी खबर, मल्लिकार्जुन खड़गे ने pm Modi पर बोला जबरदस्त हमला, pm Modi पर लगाया लद्दाख के लोगों को धोखा देने का आरोप, बोले मोदी की गारंटी चाइनीज गारंटी है। दरअसल Congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने पीएम nerendra modi पर हमला बोलते हुए उन पर लद्दाख के लोगों के साथ धोखा करने का आरोप लगाया है। मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि लद्दाख में लोगों ने संविधान की छठी अनुसूची के तहत सुरक्षा की मांग की है, मगर बाकी की गारंटियों की तरह ही संवैधानिक अधिकार सुनिश्चित करने की मोदी की गारंटी नकली और चाइनीज है। मल्लिकार्जुन खड़गे ने दावा किया है कि चीन की सेना ने आज भी हमारे इलाकों पर कब्जा किया हुआ है।
और बड़ी खबर, डी एम के ने चौंकाने वाला घोषणा पत्र कर दिया जारी। लड़कियों को हर महीने मिलेंगे दस दस हजार रुपए, पिचहत्तर रुपए लीटर मिलेगा पेट्रोल और पैंसठ रुपए प्रति लीटर मिलेगा डीजल। दरअसल लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस के लिए डी एम के ने अपना घोषणा पत्र जारी कर दिया है। लोकसभा चुनावों के घोषणा पत्र के साथ तमिलनाडु की इक्कीस सीटों पर पार्टी ने उम्मीदवारों के नामों का भी ऐलान कर दिया है। डी एम के के घोषणा पत्र में कई हैरान करने वाले वादे किए गए हैं। देश के हर सरकारी स्कूल में ब्रेकफास्ट देने का वादा किया गया है। हर लड़की को मासिक दस दस हजार रुपए देने का भी वादा किया है। तमिलनाडु में नीट परीक्षा में छूट दी जाएगी और रसोई गैस सिलेंडर की कीमत मात्र पांच सौ रुपए होगी। तो वहीं पिचहत्तर रुपए प्रति लीटर की दर से पेट्रोल दिया जाएगा और डीजल की दर पैंसठ रुपए प्रति लीटर होगी। यानी डी एम के ने अपने घोषणा पत्र में सभी को चौंका दिया है। और बड़ी खबर, राहुल गांधी, केजरीवाल और Akhilesh yadav के खिलाफ अब नहीं चलेगा मुकदमा, कोर्ट ने खारिज कर दी याचिका। दरअसल दिल्ली हाई कोर्ट ने आज उस जनहित याचिका को खारिज कर दिया जिसमें राहुल गांधी, केजरीवाल और Akhilesh yadav के खिलाफ मुकदमा चलाने के निर्देश देने की मांग की गई थी। याचिका में चुनाव आयोग और गृह मंत्रालय को शिकायत दर्ज करने और इन राजनेताओं के खिलाफ नुकसान पहुंचाने के इरादे से कथित रूप से भ्रामक और झूठे बयान देने के लिए मुकदमा चलाने की अपील की गई थी। याचिका के मुताबिक राहुल गांधी, केजरीवाल और Akhilesh yadav ने दावा किया कि सरकार ने बड़े उद्योगपतियों के लगभग सोलह लाख करोड़ रुपए के कर्ज को माफ कर दिया है। कोर्ट ने यह कहते हुए याचिका को खारिज कर दिया कि भारत के वोटर्स के दिमाग को कम नहीं आंका जा सकता और वो जानते हैं कि कौन सच बोल रहा है और कौन झूठ बोल रहा है। अगली बड़ी खबर, सुप्रीम कोर्ट में बोली मोदी सरकार, रोहिंग्या मुसलमानों को भारत में बसने का कोई अधिकार नहीं, करेंगे कड़ी कार्रवाई। दरअसल भारत में अवैध तरीके से घुसपैठ करने वाले रोहिंग्याओं पर केंद्र सरकार ने अपना रुख स्पष्ट कर दिया है। केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि अवैध रोहिंग्या मुस्लिम प्रवासियों को भारत में बसने का कोई अधिकार नहीं है। साथ ही सरकार ने बताया कि अवैध तरीके से भारत में रहने वालों के खिलाफ कानून के तहत कड़ी कार्रवाई की जाएगी। और बड़ी खबर, गृह मंत्री अमित शाह ने राहुल गांधी पर बोला जबरदस्त हमला, बोले अगर इलेक्टोरल बॉन्ड हफ्ता वसूली है तो राहुल गांधी बताएं सोलह सौ करोड़ रुपए कहां से लाए हैं। दरअसल इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर Congress नेता राहुल गांधी की ओर से bjp पर आरोप लगाए जाने पर पहली बार केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने बड़ी प्रतिक्रिया दी। राहुल गांधी ने इसे सबसे बड़ा हफ्ता वसूली रैकेट करार दिया था। इस पर गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि राहुल गांधी को भी सोलह सौ करोड़ रुपए इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए मिले हैं। राहुल गांधी को यह बताना चाहिए कि इसे उन्होंने कहां से वसूला है। गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि इलेक्टोरल बॉन्ड पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले का वो सम्मान करते हैं। साथ ही उन्होंने कहा कि चुनाव में ब्लैक मनी के प्रभाव को कम करने के लिए इसे लाया गया था। अगली बड़ी खबर, हरियाणा की सभी दस सीटों पर लोकसभा का चुनाव लड़ेगी I N L D, Rampal Majra ने कर दिया ऐलान। दरअसल हरियाणा इंडियन नेशनल लोकदल के नवनियुक्त अध्यक्ष रामपाल माजरा ने कहा कि वो पुराने और नए कार्यकर्ताओं को साथ लेकर जिम्मेदारी को निभाएंगे। इस दौरान उन्होंने राज्य के नए मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी पर भी निशाना साधा। उन्होंने कहा कि चेहरा बदलने से सत्ता विरोधी लहर कम नहीं होगी। उन्होंने कहा कि नायब सिंह सैनी एक डमी मुख्यमंत्री हैं। यही नहीं, रामपाल माजरा ने कहा कि इनेलो हरियाणा की सभी दस लोकसभा सीटों पर चुनाव लड़ेगी और जीत भी दर्ज करेगी।
अगली बड़ी खबर, bjp सांसद वरुण गांधी ने खरीदा नामांकन पत्र, samajvaadi party या bjp किस पार्टी से भरेंगे पर्चा, बढ़ गई हलचल। दरअसल उत्तर प्रदेश की पीलीभीत लोकसभा सीट पर अभी तक भारतीय जनता पार्टी और samajvaadi party ने प्रत्याशियों का ऐलान नहीं किया है। bjp से वरुण गांधी के प्रत्याशी पर संशय है। इस बीच उन्होंने जिला निर्वाचन अधिकारी के कार्यालय से नामांकन पत्र खरीद लिया है। ऐसे में माना जा रहा है कि bjp टिकट दे या ना दे, लेकिन वरुण गांधी का पीलीभीत से चुनाव लड़ना तय हो गया है। नामांकन के आज पहले दिन वरुण गांधी के निजी सचिव ने चार सेटों में नामांकन पत्र पीलीभीत लोकसभा सीट के लिए खरीदे हैं। ऐसा माना जा रहा है कि इस बार bjp वरुण गांधी का टिकट काट सकती है और यह भी माना जा रहा है कि samajvaadi party वरुण गांधी को टिकट दे सकती है। और बड़ी खबर, अब सही दिशा में जा रहा इंडिया गठबंधन। झारखंड में Congress और जेएमएम में सीटों का फार्मूला हो गया फाइनल। दरअसल झारखंड में इंडिया गठबंधन में सीटों के बंटवारे का फार्मूला तय हो गया है। सूत्रों ने बताया कि Congress लोकसभा की चौदह सीटों में से सबसे अधिक सात सीटों पर चुनाव लड़ेगी, तो वहीं झारखंड मुक्ति मोर्चा पांच सीटों पर चुनाव लड़ेगा, rjd एक सीट पर चुनाव लड़ेगी और सीपीआई एम एल एक सीट पर चुनाव लड़ेगी। rjd को चतरा और सीपीआई एम एल को कोडरमा सीट दी जाएगी। झारखंड में जेएमएम, Congress, rjd और लेफ्ट गठबंधन की सरकार है। आपको बता दें कि फिलहाल झारखंड में सीटों का फार्मूला फाइनल हो गया है। अगली बड़ी खबर, Aam aadmi party नेता संदीप पाठक ने कर दिया बड़ा ऐलान, बोले ईडी के किसी भी समन पर नहीं जाएंगे केजरीवाल, अगर गिरफ्तारी हुई तो आ जाएगी सुनामी। दरअसल Aam aadmi party के राष्ट्रीय संगठन महासचिव और राज्यसभा सांसद संदीप पाठक ने कहा कि प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी के किसी भी समन पर अरविंद केजरीवाल नहीं जाएंगे। संदीप पाठक ने दावा करते हुए कहा कि अगर दिल्ली के मुख्यमंत्री और पार्टी के संयोजक केजरीवाल की गिरफ्तारी होती है तो सुनामी आ जाएगी और bjp का पूरा गणित फेल हो जाएगा। उन्होंने कहा कि bjp का मुख्य मकसद यही है कि कुछ भी करके केजरीवाल को इस चुनाव से बाहर किया जा सके, इसीलिए पिछले कई दिनों से और महीनों से इसकी प्लानिंग की जा रही है, बड़े षड्यंत्र रचे जा रहे हैं। उन्होंने साफ कर दिया है कि केजरीवाल ईडी के किसी भी समन पर नहीं जाएंगे, यदि उनकी गिरफ्तारी होती है तो सुनामी आ जाएगी। और बड़ी खबर, बदायूं में दोहरे हत्याकांड पर Congress पार्टी ने bjp पर बोला जबरदस्त हमला, कहा मुख्यमंत्री yogi adityanath को इस्तीफा देकर मठ चले जाना चाहिए। दरअसल बदायूं में दोहरे हत्याकांड पर प्रदेश Congress अध्यक्ष अजय राय ने कहा कि उत्तर प्रदेश में पूरे तरीके से जंगल राज है। केंद्रीय मंत्री अजय मिश्रा टेनी के बेटे ने प्रदर्शनकारी किसानों पर कार चढ़ा दी थी, उस मंत्री को फिर से लखीमपुर से टिकट दे दिया। उन्होंने कहा कि मैंने पहले कहा था कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री को इस्तीफा दे देना चाहिए। अजय राय ने कहा कि जब कानून के रक्षक ही भक्षक हो जाएंगे तो ये होगा ही। मैं पहले ही कह चुका हूं कि कानून व्यवस्था के नाम पर मुख्यमंत्री yogi adityanath को इस्तीफा देकर मठ चले जाना चाहिए। मैं आज फिर यही कह रहा हूं कि उन्हें इस्तीफा दे देना चाहिए।
अगली बड़ी खबर, डबल मर्डर पर akhilesh yadav ने भी bjp पर बोला जबरदस्त हमला, बोले हर घटना का लाभ लेना चाहती है bjp. दरअसल बदायूं में दो बच्चों की हत्या के मामले में samajvaadi party के नेता और उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री akhilesh yadav ने बड़ी प्रतिक्रिया दी। akhilesh yadav ने कहा कि यह घटना पुलिस प्रशासन की नाकामी है। akhilesh yadav ने आरोप लगाया है कि भारतीय जनता पार्टी हर घटना का लाभ लेना चाहती है। तो वहीं बदायूं डबल मर्डर केस पर samajvaadi party के सांसद रामगोपाल यादव ने भी कहा कि bjp हमेशा चुनाव के समय हिंसा कराती है। अगली बड़ी खबर, Congress में शामिल होने के बाद पप्पू यादव ने दिया बड़ा बयान, बोले लालू यादव और तेजस्वी यादव के साथ मिलकर जीतेंगे सारे चुनाव। दरअसल बिहार में लोकसभा चुनाव से पहले Congress का कुनबा बढ़ गया है। पूर्व सांसद पप्पू यादव ने अपनी पार्टी का Congress में विलय कर दिया है। Congress में शामिल होने के बाद पप्पू यादव ने कहा कि हम बिहार में लालू यादव और तेजस्वी यादव के साथ मिलकर दो हजार चौबीस का लोकसभा चुनाव और दो हजार पच्चीस का विधानसभा चुनाव जीतेंगे। लालू प्रसाद यादव का पूरा स्नेह मेरे प्रति बेटे की तरह रहा है। उन्होंने कहा कि ना हम उनके दिल से निकले हैं और ना उन्होंने कभी निकाला है। उन्होंने साफ कह दिया है कि हम दो हज़ार चौबीस और दो हज़ार पच्चीस का विधानसभा चुनाव भी जीतेंगे। अगली बड़ी खबर, गृह मंत्री अमित शाह ने विपक्ष पर बोला जबरदस्त हमला, बोले नोट गिनते गिनते गर्म हो जाती हैं मशीनें और विपक्ष ई डी के छापों पर उठाता है सवाल। दरअसल केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने आज न्यूज अठारह के राइजिंग भारत समिट के मंच से पूछे गए सभी सवालों का बेबाक तरीके से जवाब दिया। जब उनसे नेताओं के घरों पर ई डी, सी बी आई और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के छापों को लेकर सवाल पूछा गया तो गृह मंत्री अमित शाह ने विपक्ष पर करारा हमला बोल दिया। उन्होंने कहा कि nerendra modi के प्रधानमंत्री बनने के बाद काले धन पर कठोर कार्रवाई हुई है। ई डी काले धन पर कड़ी कार्रवाई कर रही है। उन्होंने कहा कि ई डी ने जितनी भी संपत्तियां कुर्क की हैं उनमें से सिर्फ पांच फीसदी राजनीतिक दलों से जुड़े हुए लोगों की हैं और बाकी पिचानवे फीसदी काले धन वाले लोगों की हैं। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि एक कार्रवाई में Congress के एक सांसद के घर से तीन सौ पचपन करोड़ रुपए मिले। एस बी आई की दस मशीनें नोट गिनते गिनते थक गई, गर्म हो गई और फिर भी विपक्ष के नेता चाहते हैं कि उन पर कार्रवाई ना हो। अगली बड़ी खबर, हिमाचल में Congress को लगा बड़ा झटका, प्रदेशाध्यक्ष प्रतिभा सिंह नहीं लड़ेंगी लोकसभा का चुनाव। दरअसल हिमाचल प्रदेश में Congress पार्टी को लगातार झटके लग रहे हैं। अब एक और नेता ने लोकसभा चुनाव लड़ने से साफ इनकार कर दिया। पार्टी प्रदेशाध्यक्ष और मौजूदा सांसद प्रतिभा सिंह ने मंडी लोकसभा सीट से फिर से मैदान में उतरने से साफ इनकार कर दिया। दिल्ली से Congress वर्किंग कमेटी के साथ मीटिंग के बाद शिमला लौटी प्रतिभा सिंह ने मीडिया से अहम बातचीत की। शिमला में हॉली लॉज में मीडिया से बातचीत में प्रतिभा सिंह ने कहा कि उन्होंने हाई कमान को बता दिया है कि वो चुनाव नहीं लड़ेंगी और उन्होंने अपना नाम भी वापस ले लिया है। और बड़ी खबर, गृह मंत्री अमित शाह ने कर दिया बड़ा दावा, बोले पश्चिम बंगाल की जनता Rahul Gandhi और mamta banarjee को सिखाएगी सबक, हम कम से कम जीतेंगे पच्चीस सीटें। दरअसल देश में लोकसभा चुनाव का बिगुल बज चुका है। इस बीच केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने दावा किया कि उनकी पार्टी राजनीतिक रूप से बेहद संवेदनशील राज्य पश्चिम बंगाल में कम से कम पच्चीस सीटों पर जीत हासिल करेगी। नेटवर्क अठारह समूह के राइजिंग भारत कार्यक्रम में अमित शाह ने कहा कि पश्चिम बंगाल की जनता mamta banarjee के शासन से आजी जा चुकी है, उसे पीएम nerendra modi में एक उम्मीद दिखती है। आपको बता दें कि फिलहाल उन्होंने साफ कर दिया है कि पश्चिम बंगाल की जनता इस बार Rahul Gandhi और mamta banarjee को बड़ा सबक सिखाएगी। अगली बड़ी खबर, अनुराग ठाकुर ने विपक्ष पर बोला जबरदस्त हमला, बोले राहुल सोनिया बेल पर हैं, संजय सत्येंद्र जैन जेल में हैं और arvindkejriwal E D के समन से भागे भागे फिर रहे हैं। दरअसल अनुराग ठाकुर ने कहा कि केजरीवाल नौ समन आने पर भी ई डी के सामने पेश नहीं होते, जबकि राजनीति में आने से पहले वो बहुत ज्ञान देते थे। अनुराग ठाकुर ने कहा कि हर किसी का अपना मत होता है, लेकिन कुछ लोगों का चुनिंदा मत होता है। उन्होंने कहा कि Rahul Gandhi और सोनिया गांधी जमानत पर हैं, जबकि संजय सिंह सत्येंद्र जैन जेल में हैं। उन्होंने कहा कि यहां कुछ जेल में हैं और कुछ बेल पर हैं और arvindkejriwal ई डी के समन से भागे भागे फिर रहे हैं। उन्होंने कहा कि वो सबसे बड़े झूठे हैं और Aam aadmi party दिल्ली में सबसे भ्रष्ट सरकार चला रही है। अगली बड़ी खबर, विपक्ष पर जमकर भड़के गृह मंत्री अमित शाह, बोले मोदी जी को जितनी गालियां पड़ती हैं कमल उतना ही अधिक खिलता है। दरअसल गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि जब भी चुनाव आता है तो ये विपक्ष के लोग मोदी जी को गालियां देते हैं, मगर दो हज़ार एक से ये भी एक रिकॉर्ड है कि मोदी जी को जितनी ज्यादा गालियां पड़ती हैं कमल उतना ही जोर से खिलता है और मोदी जी ज्यादा बहुमत पाते हैं। उन्होंने कहा कि इस बार भी यही होने जा रहा है। विपक्ष के नेताओं की ओर से पीएम nerendra modi के प्रति आपत्तिजनक टिप्पणियों और बयानबाजी पर गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि किसी के कहने से कोई मरता नहीं है। मोदी जी के साथ में इस देश की करोड़ों माताओं बहनों का आशीर्वाद है, जिन्हें गैस मिला है, घर मिला है, सुरक्षा मिली है, खाना मिला है, दवाइयां मिली हैं। उन्होंने कहा कि कोई एक या दो लोगों की बद्दुआ से कोई फर्क नहीं पड़ सकता। उन्होंने कहा कि जिस व्यक्ति को देश के करोड़ों लोगों की दुआ हासिल हो उस व्यक्ति का कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। अगली बड़ी खबर, मुख्यमंत्री एम के स्टालिन की पार्टी डी एम के ने अपने घोषणा पत्र में कर दिए कई बड़े वादे, राज्यपाल की ताकत घटेगी और नीट परीक्षा हो जाएगी बैन। दरअसल तमिलनाडु में सत्तारूढ़ डी एम के ने आज अपना घोषणा पत्र जारी कर दिया। मुख्यमंत्री एम के स्टालिन की पार्टी ने नीट एग्जाम पर बैन लगाने तक का वादा कर दिया है। साथ ही पांडुचेरी को राज्य का दर्जा दिलाने की बात भी कही है। इस दौरान पार्टी ने कुछ उम्मीदवारों की सूची भी जारी कर दी, जिसमें पचास से ज्यादा नए चेहरों को शामिल किया गया है। आपको बता दें कि मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार स्टालिन का कहना है कि केंद्र में विपक्षी गठबंधन इंडिया की सरकार आने पर राज्यपाल की शक्तियों को कम कर दिया जाएगा। अगली बड़ी खबर, bjp के चुनाव चिन्ह पर मचा घमासान, कमल पर विराजमान हैं देवी देवता, भाजपा से वापस लिया जाए चुनाव चिन्ह, याचिका सुप्रीम कोर्ट ने कर दी खारिज। दरअसल भारतीय जनता पार्टी के चुनाव चिन्ह कमल को वापस लेने के लिए मद्रास हाई कोर्ट में एक याचिका दायर की गई। हालांकि आज मद्रास उच्च न्यायालय ने इस याचिका को खारिज कर दिया। याचिका में कहा गया कि हाई कोर्ट भाजपा के चुनाव चिन्ह कमल के फूल का आवंटन रद्द करने के लिए चुनाव आयोग को निर्देश दे। मद्रास हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश ने तमिलनाडु की अहिंसा सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक डी रमेश द्वारा दायर याचिका को खारिज कर दिया। अपनी याचिका में रमेश ने दावा किया कि कमल का फूल भारत का राष्ट्रीय फूल है, इसीलिए इसका प्रतीक किसी भी राजनीतिक दल को आवंटित नहीं किया जा सकता है और ऐसा आवंटन राष्ट्रीय अखंडता का अपमान है, इसीलिए bjp का चुनाव चिन्ह रद्द किया जाए। आपको बता दें कि फिलहाल हाई कोर्ट ने इस याचिका को खारिज कर दिया है। अगली बड़ी खबर, हाई कोर्ट ने केजरीवाल से पूछा सवाल, कहा आप ई डी के समन पर पेश क्यों नहीं हो रहे? तो केजरीवाल ने कहा कि हमें कोई दिक्कत नहीं मगर प्रोटेक्शन चाहिए। दरअसल अरविंद केजरीवाल की अर्जी पर दिल्ली हाई कोर्ट में जस्टिस सुरेश कैत और जस्टिस मनोज जैन की पीठ ने पूछा कि आप समन पर पेश क्यों नहीं हो रहे। इसके जवाब में केजरीवाल की पैरवी करते हुए सीनियर एडवोकेट अभिषेक मनु सिंघवी ने कहा कि उन्हें कोई दिक्कत नहीं है मगर उन्हें प्रोटेक्शन चाहिए। अगली बड़ी खबर, सिद्धू मूसेवाला की मां ने अट्ठावन साल की उम्र में दिया बच्चे को जन्म, केंद्र सरकार ने पंजाब सरकार से मांगा जवाब। दरअसल दिवंगत पंजाबी सिंगर सिद्धू मूसेवाला की मां चरण कौर ने अट्ठावन साल की उम्र में पिछले दिनों एक बेटे को जन्म दिया है। ये खबर कई लोगों के लिए हैरान करने वाली थी। दरअसल मूसेवाला की मां आई वी एफ तकनीक से गर्भवती हुई थी। हालांकि अब स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने पंजाब सरकार से आई वी एफ तकनीक से जन्म लेने वाले शिशुओं पर कानून को लेकर रिपोर्ट मांगी है। ये थी अब तक की बेहद बड़ी खबरें। रोजाना की ताजा खबरों को जानने और हमसे जुड़ने के लिए चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें और घंटी बटन भी दबा दें। जल्दी मिलते हैं बड़ी अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।